बेसन के लड्डू जब बनाते हैं तो उसे धीमी ताव पे भूनना होता है। कहा जाता है कि इतना भूनो कि जब तक पड़ोसी आके आपको टोक ना दे कि क्या बना रहे हो इतना सुगंधित। तो आज जब मैं ये लड्डू बना रही थी तो मेरे साथ ऐसा ही हुआ। सच में मेरे पड़ोसी ने आके मुझे टोका कि यहाँ तक सुगंध आ रहा है। आप सबका स्वागत है आपका अपना रसोई, Bharat Ki Rasoi में। तो बेसन का लड्डू बनाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए घी और एक कटोरी मैंने घी लिया, पैन में डाल दिया। घी पिघलने के बाद इसमें डालेंगे एक कटोरी बेसन। अब इसे हमें भुनना है, एकदम याद रहे कि इसे धीमी ताव पे भुनना है और इतना भुनना है कि सच में पड़ोसी आके आपको टोक जाए, जो मेरे साथ हुआ। तो धीमी ताव हमेशा रखें और लगातार इसे चलाते रहें ताकि आपका बेसन का कलर एक जैसा हो। थोड़ा टाइम लगता है पर लड्डू भी बहुत टेस्टी बनता है। अब अब 10 मिनट भुनने के बाद मैंने इसमें एक कटोरी सूजी डाला, इसे भी डाल के भुनना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी ताकि लड्डू का कलर अच्छा आए, डार्क आए। इसे भी भुनना है। जैसे जैसे भुनोगे देखोगे आपका जो बेसन है वो हल्का होते जा रहा है, एकदम अपना वो बबल्स उसमें आने लगेंगे। ये इलायची पाउडर है जो एक चम्मच डाला है। इलायची पाउडर डालने के बाद आप गैस को कर दो बंद। अब इसे होने दो बिल्कुल ठंडा, एकदम रूम टेम्परेचर का। जैसे जैसे ठंडा होगा ये गाढ़ा होते जाएगा। अब इसमें डालेंगे चीनी, डालकर करेंगे अच्छे से मिक्स। चीनी का बुरादा है ये, चीनी कम ज़्यादा आप कर सकते हो। ये दानेदार सा फील होता है चीनी का पाउडर डालने से। मुझसे एक गलती हो गई कि थोड़ा सा मैंने देखा कि घी ज़्यादा पड़ गया था, जिस वजह से ये लड्डू सख्त नहीं बन रहे थे, तो मैंने अलग से बिना घी का बेसन भून के ऊपर से डाल दिया। अगर आप बेसन भूनना नहीं चाहते हो तो एक दो चम्मच इसमें सत्तू डाल दो, आपका वही काम करेगा। इसे हाथ से मैश कर लिया। मैश करने के बाद इसका लड्डू बनाना शुरू करेंगे और इतना ईजिली और आराम से लड्डू बनता है, आपके अंदर एक अजीब सी खुशी होगी। ऐसा आपको लगेगा कि आप हलवाई जैसा एकदम परफेक्ट लड्डू पहले ही बार में बना रहे हो। एकदम चिकना चिकना सा ये लड्डू बनता है। जब तक मैं सारे लड्डू बना रही हूँ तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर पहली बार हो तो, और वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में, फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप भी लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, अपने सुझाव देना मत भूलिएगा। बातों ही बातों में लड्डू भी तैयार हो गया और इसे मैंने गार्निश किया है पिस्ता से, जिसका लुक और स्वाद दोनों बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, दो गुना हो जाता है। आप इस लड्डू को आराम से जार में बंद करके डब्बे में रख सकते हो, महीना दो महीना कुछ नहीं होने वाला है। एक लड्डू खाएं इस गर्मी में और ठंडा ठंडा पानी पिएं। वीडियो कैसा लगे ज़रूर बताइएगा। और हाँ, बहुत गर्मी, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रहा, घर से जब भी बाहर निकलें छतरी लेके या अपने आप को कवर करके एक बोतल पानी ज़रूर रखें। इस गर्मी में अपने आप को ख्याल रखें। घर से बाहर तभी निकाले निकले जब बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, अगर ज़रूरी ना हो तो घर में ही छुप के रहें। फिर आती हूँ एक नए डिश के साथ।